मॉर्णिंग बच्चो और यू कैसे हैं सब लोग हमारे पास कौन सी पुस्तक है अंक जगत कक्षा पांच की है आज अब हम लगुतम समापवर्थ और महतम समापवर्थ तक सीखेंगे आज हम लगुतम समापवर्थ और महतम समापवर्थ इनको लासा और मासा बोलते हैं ये सीखेंगे लासा मासा सीखने से पहले हमको विभाज्जिता पता होनी चाहिए विभाज्जिता क्या कहते हैं इसको विभाज्जिता लासा मासा पढ़ने से पहले हमको पता होना चाहिए विभाज्जिता क्या होती है विभाज्जिता एक प्रस्ण बताईए उसका उत्तर दस केले दस केले दो लोगों को बांटना है तो प्रतिये को कितने कितने केले मिलेंगे कितने कितने केले मिलेंगे वही दस केले पांच लोगों में अगर बांटना हो तो कितने कितने केले मिलेंगे दो दो कितने कितने और दस केले तीन लोगों में बाट ना हो तो बताईए कितने केले मिलेंगे बाट पाओगे बताओ तीन लोगों में चार-चार कहां से बढ़ जाएंगे भाई बाट पाओगे नहीं बाट पाएंगे क्या पताया नहीं बाट पाएंगे जब नहीं बाट पाएंगे तो उसको हम कहते हैं विभाज नहीं है और जब हम बाट देंगे तो हम कहते हैं विभाज है क्या कहते हैं और जब नहीं बाट पाते हैं तो कहते हैं बिभाज नहीं है कैसे पता लगाओगे जब हम भाग देते हैं और भाग देने पर सेश फल बचता है तो हम कहते हैं बिभाज नहीं है क्या कहते हैं जब सेश फल बचेगा तो बिभाज नहीं है जैसे तीन का भाग दस में देते हैं तो तीन तिया नो और यहां सेश फल कितना बचा एक तो दस जो है किसे तीन से बिभाज नहीं है अब हम क्या करते हैं जब हम गुलंखंड निकालना सीखते हैं तो हमको पता होना चाहिए बिभाज है कि नहीं है तो हम पहले बिभाज जिता सीखेंगे पहले हम पता करते हैं दो से बिभाज जिता क्या पता करते हैं यानि की संख्या में दो का भाग जाएगा या नहीं जाएगा इसके लिए हमारे पास एक नियम होता है क्या है कोई भी संख्या जिसका इकाई का अंक दो से विभाजित होता है वह संख्या दो से पूरी पूरी विभाजित होगी जैसे 510, 6452 सब लोग इकाई का अंक जानते हो सबसे आख्री में जो अंक लिखा होता है उसको इकाई का अंक कहते हैं और उस इकाई के अंक में दो से भाग देने वाली संख्या कौन सी जैसे हमारे पास दो का पाणा है उसी को हम देख लेते हैं 2 के पाणे में पहले क्या आता है सबसे पहले आएगा 2 के पाणे में 2 एकंग 2 फिर दो दुनी 4 2 तिया 6 2 चौक कू 8 और आख्री में आता है 10 तो 10 की इकाई क्या होती है 0 तो याद रखो इकाई में अगर 2, 4, 6, 8 या 0 लिखा हुआ है तो वो संक्या दो से विभाज होगी जैसे हमारे सामने लिखा है ग्यारा ग्यारा में आप दो से भाग देंगे तो क्या बताओगे दो से विभाज नहीं है क्यों नहीं है बताइए क्योंकि इसका इकाई का अंग कितना है एक तो पहला नियम क्या हो गया अगर यहां पर बारा लिखा होता तो दो से इसमें भाग चला जाता दो से भाग हो जाता कैसे दो का भाग दिया बारा में दो का पाला पड़ा हमने छे बार दो से छंग बारा बारा से बारा घड़ाए कितना आया जीरो तो भाग चला गया, सेशफल जीरो आ गया, समझ गए अगला है तीन से विभाज जिता किसी संख्या में तीन का भाग जाएगा या नहीं जाएगा इसका हमारे पास भी एक तरीका है तीन से विभाज संख्या है यदि किसी संख्या के ध्यान से सुनिए यदि किसी संख्या के अंकों का योग तीन से विभाजित हो तो वह संख्या तीन से विभाजित होगी जैसे लिखा है 739 और 24139 संख्या के क्या बताना था संख्या के अंकों का योग जैसे संख्या लिखे है 25 तो 25 में अंक कौन कौन से हैं? 2 और 5 और 2 और 5 को जोड़ों कितने आया? 7 7 में 3 का भाग नहीं जाएगा तो 25 में भी नहीं जाएगा 25 अंकों का योग कितना होगा? 2 और 5 कितना आया? 7 कितना आया साथ और साथ तीन से साथ जो है तीन से विभाज नहीं है तो पच्चिस भी तीन से विभाज नहीं होगा एक बड़ी संख्या लेते हैं 729 तीन से विभाज है या नहीं ये हमको पता करना है क्योंकि पेपर में हमसे बड़े बड़े सवाल पूचे जाएंगे अब हम 4 में और 5 में आ गए हैं तो हमको 6 अंकों की 7 अंकों की 8 अंकों की संख्याएं मिलेगी 729 साथ दो और नौ इनको दोनों कुतिनों को जोड़ दो साथ और दो नौ नौ और नौ होगे 18 अठारा तीन से विभाज है अठारा में तीन का भाग जाएगा द्यान से देखो पाड़ा पढ़ लो तीन का भाग जा रहा है तीन से विभाज है थोड़ा कटिन तो है दो की अपेच्छा थोड़ा कटिन है लेकिन क्या है इससे आप बहुत आसानी से बता सकते हो कि तीन का भाग जाएगा दो का भाग जाएगा फट से बता दिया हमने तीन से विभाजज़ता के बात अब हम पड़ेंगे चार से विभाज संक्या है वे संक्या है जिनमें चार से भाग चला जाता है ये पता करने के लिए हमको क्या करना है संख्या के एकाई और दहाई अंकों की संख्या को देखना है जैसे हमारी पहली संख्या है 124 इसका एकाई और दहाई का अंक देखना है कितना रहा है 24 दूसरी संख्या है 3428 इसका एकाई और दहाई है 28 अगर 24-28 चार से विभाजित हैं तो ये पूरी संक्या भी 4 से विभाजित होगी यही है हमारा चार से विभाजिता का नियम जैसे ये सबी संक्या हैं 124, 3428, 112, यानि 1200 या तो इकाई और दहाई के अंक सून्य हो दोनों ही या चार से विभाज हो तो वह संक्या चार से विभाज होगी तो चार से विभाज जिता में इकाई और दहाई का अंक या तो डवल दोनों सून्य हो या फिर चार से विभाज हो कुछ उधारन एक उधारन हम आपको बता देते हैं उधारन में क्या है कि जैसे आपके पास कोई संक्या है 324 तो यहाँ पर इसका इकाई और दहाई है 24 और 24 जो है वह चार से विभाज है तो इसलिए 324 भी चार से विभाज होगी अतह तीन सो चार से विभाज है एक संक्या है 2722 तो यहाँ पर इकाई और दहाई अंक है 22 और जो 22 क्या है चार से विभाज नहीं है तो क्योंकि 22 चार के पहाणे में नहीं आता है अतह निम्म संक्या 2722 भी चार से विभाज नहीं होगी और अंतिम जो निम्म है अगर एकाई और दहाई दोनों सून्य होग जैसे 100 200 1400 यह सबी संक्या है चार से विभाज हैं तो यह था हमारा चार से विभाज नहीं अब अगला निम है पांच से विभाज नहीं है अगला निम है पांच से विभाज नहीं है यदि किसी संक्या के एकाई के स्तान पर जीरो या पांच हो तो वह संक्या पांच से विभाज नहीं होगी ये विभाजता का सबसे सरल नियम है जैसे यहां लिखा है 340 ये संख्या इसका इकाई का अंक सुनने है ये 5 से विभाज होगी अगली संख्या में है 7,890 इसका इकाई का अंक सुनने है तो ये भी 5 से विभाज होगी अगली संख्या है 5785 इसका एकाई का अंक 5 है तो 0 या 5 होने पर वह संख्या 5 से विभाज होगी अगला नियम है 6 से विभाज संख्याएं वे संख्याएं जो 2 और 3 दोनों से विभाज हो इन में 2 का यानि की एकाई का अंक 2, 4, 6, 8 सुन्य हो या उनके अंकों का योग 3 से विभाज हो दोनों ही नियम एक साथ लगाने पर लग रहे हैं तो वह संख्या 6 से विभाज होगी क्योंकि 6, 2 और 3 का गुरंखंड होता है तो 6 से विभाजता के लिए 2 से विभाज हो और 2 की विभाजता और 3 की विभाजता एवं 3 से विभाज हो तो वह संख्या 6 से विभाज होगी निश्चित ही तो ये था 6 से विभाजता का नियम अब अगला नियम है 8 से विभाजता और 4 से विभाजता में थोड़ा सा थोड़ी सी समानता है आठ से विभाजता के लिए आपको एकाई, धाई और सैक्ला तीन अंग याद रखने होंगे एकाई, धाई और सैक्ला अगर तीनों अंग आठ से विभाज है तो वह संख्या 8 से पूरी तरह से विभाजत होगी जैसे यहाँ पर लिखा है 1248 तो यहाँ पर एकाई, धाई और सैक्ला कितना होता है 248 और 248 से विभाज है या तीनों अंक सून्य हों तो भी वह संख्या 8 से विभाजत होगी एकाई, धाई और सैक्ला या तो 8 से विभाज हों या तीनों ही अंक सून्य हों तो वह संख्या 8 से विभाज होगी यह है आठ से विवाजता का नियम, अब एक नियम और याद कर लीजिए जो मुख्रूप से आता है, ग्यारा से विवाजता, ग्यारा से विवाजता, जदी संक्या के सम एवं विसम विस्थानों के यंकों के योग का अंतर सून या ग्यारा का गुलज हो, तो वहां संक्या ग् जैसे कि लिखा हुआ है 1331 यह संख्या 11 से विभाज है या नहीं है तो पहले सम इस्थानों का योग फल सम इस्थानों तो सम इस्थानों में यानि दूसरा और चौथा सम इस्थानों का योग आपका कितना आ रहा है यहां पर तीन और एक चार विसम इस्थानों का योग विसम इस्थानों पर आने वाले अंकों का योग यह भी आपका चार आ रहा है एक और तीन इनका अंतर आप निकालते हैं तो अंतर कितना आ रहा है चार में से चार आप ने घटाया सून ने आया अंतर कितना है सून ने है तो संख्या ग्यारा से विभाज होगी अंतर कितना है सुन ने है तो संख्या आप ने चार कितना है